जय श्री कृष्णा, राधे राधे। बोलिए शंकर भगवान की जय। Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आइए अब हम श्रावण मास के महात्म्य का पांचवा अध्याय और पांचवें दिन की पुण्य फल देने वाली कथा और अंत में भगवान महादेव जी की आरती सुनेंगे। आइए सबसे पहले हम श्रावण मास का पांचवा अध्याय सुनते हैं। भगवान महादेव सनत कुमार से बोले कि हे सनत कुमार, करोड़ों लिंगों का पुण्य और महात्म्य का वर्णन करने की सामर्थ्य तो किसी में भी नहीं है। यदि करोड़ों लिंग न बन सके तो एक लाख लिंग बना लें और एक लाख लिंग भी न बना सके तो एक सहस्त्र लिंग बना करके पूजा करें। यदि इतने भी न बन सके तो एक सौ लिंग बना लें। इसमें एक लिंग बनाने वाला प्राणी भी मेरे समीप ही निवास करता है। श्रद्धा भक्ति युक्त चित्त से कामदेव के शत्रु भगवान शिव का षोडशोपचार विधि से षडाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय मंत्र से पूजन करें। ग्रह यज्ञ करके व्रत का उद्यापन करें। इस विधि से व्रत करने वाला व्यक्ति अकाल मृत्यु को प्राप्त नहीं होता। यह व्रत करने पर बांझ स्त्री का बांझपन दूर हो जाता है। यह व्रत समस्त दुखों का नाश करने वाला और सभी सुखों को प्रदान करने वाला है। जो मनुष्य पंचामृत अर्थात दूध, दही, घी, शहद और गंगा जल से मेरा अभिषेक करता है, वह इस मानव देह को त्याग कर कैलाश में एक कल्प तक निवास करता है। पंचामृत पान करने वाला गो आदि पशुधन से युक्त होता है। वह अत्यंत ही मधुर भाषी और त्रिपुरासुर संहारक भगवान शंकर का प्रिय बन जाता है। जो व्यक्ति सावन मास में चावल का भोजन नहीं करता, केवल यज्ञ प्रसाद का ही भोजन करता है, तो उसे चावल आदि का अक्षय भंडार प्राप्त होता है। इस मास में पत्तल पर भोजन करने का नियम लेने वाला व्यक्ति अगले जन्म में स्वर्ण पात्र प्राप्त करता है। शाक का त्याग करने वाला नव वर्ष का प्रवर्तक व सर्वश्रेष्ठ होता है। पृथ्वी पर शयन करने का नियम लेने वाले व्यक्ति को मरने के बाद कैलाश में वास प्राप्त होता है। श्रावण मास पर्यंत ब्रह्मचर्य का संयम से पालन करने वाला इंद्रिय बलों से पुष्ट होता है। श्रावण मास में प्रातःकाल स्नान करने वाले को एक साल के स्नान का फल प्राप्त हो जाता है। इस मास में स्फटिक मणि, पत्थर, मिट्टी, मरकत मणि से निर्मित शिवलिंग में एक बार पूजन करने पर सो ब्रह्महत्या के पाप दोष से वह व्यक्ति दूर हो जाता है। सूर्य अथवा चंद्र ग्रहण में अथवा अन्य किसी भी तीर्थ में एक लाख जाप करने से जो पुण्य प्राप्त होता है वह मात्र एक बार जप करने से ही प्राप्त हो जाता है। सहस्त्र बार नमस्कार करने और प्रदक्षिणा करने से जो फल मिलता है वह एक बार जाप करने से ही इस मास में मिल जाता है।
श्रावण मास में वेद पारायण करने से सभी वेद मंत्र भली प्रकार सिद्ध हो जाते हैं। इस मास में पुरुषोक्त का पाठ श्रद्धा पूर्वक अगर कोई एक बार भी कर ले तो कलयुग में वह फल चार सहस्त्र के समान मिल जाता है। जो व्यक्ति पुरुष सूक्त की अक्षर संख्या से परिमित हो, वह आलस्य त्याग कर एक सौ पाठ करता है, वह निसंदेह ब्रह्महत्या के दोष से छूट जाता है। गुरुशैया के पाप का यह उत्तम प्रायश्चित है। अन्य कोई साधन इसके समान पापनाशक, पवित्र व पुण्य फल देने वाला हो ही नहीं सकता। इसलिए श्रावण मास में पुरुषोक्त का पाठ किए बिना एक दिन भी व्यर्थ नहीं कमाना चाहिए। इस विषय को निरर्थक कहने वाला नरक का गामी होता है। समिधा, चरु, तिल व घी आदि से यज्ञ, धूप, दीप, गंध, पुष्प और नैवेद्य आदि से पूजन करना चाहिए। भगवान महादेव का ध्यान करके सामर्थ्य अनुसार कोटि होम, लक्ष्य होम, दस हजार आहुति से हवन करें। ओम भू, ओम भुव, ओम स्वह मंत्र से तिलों की आहुति देकर ग्रह यज्ञ करना चाहिए। हे सनत कुमार, अब मैं तुम्हें वारों के व्रतों के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले मैं श्रावण मास के रविवार की कथा सुनाता हूँ, ध्यान से चित्त लगा करके सुनो। प्रतिष्ठानपुर में सुकर्मा नाम का एक ब्राह्मण रहता था। निर्धनता के कारण भिक्षा मांग कर वह पेट पालता था। एक बार प्रतिष्ठानपुर में भिक्षा मांगते हुए उसने कुछ स्त्रियों को एक साथ रविवार का व्रत करते और पूजन करते हुए देखा। वे स्त्रियां उस ब्राह्मण को देखकर पूजा का सामान छिपाने लगी। तब वह ब्राह्मण बोला कि आप इस व्रत को क्यों छिपाती हैं? आप सब तो बड़ी ही दयावान हैं, अतः मुझ पर कृपा करके इस व्रत के बारे में बताइए। हे साध्वियों, मैं बड़ा ही गरीब ब्राह्मण हूँ, मैं भी यह व्रत करना चाहता हूँ, कृपया करके मुझे भी इस व्रत की पूरी विधि बताइए। तब उन स्त्रियों में से एक स्त्री बोली कि हे ब्राह्मण देव, तुमने यदि यह व्रत करने में आलस्य किया या प्रमाद के कारण व्रत नहीं किया तो हमें भी इसका पाप लगेगा। स्त्रियों के इस प्रकार कहने पर वह ब्राह्मण बोला कि हे कल्याणियों, मैं श्रद्धा भक्ति पूर्वक तन मन और श्रद्धा भाव से इस व्रत को करूंगा। उस ब्राह्मण के ऐसे वचन सुनकर उनमें से एक बुजुर्ग स्त्री ने ब्राह्मण से कहा कि हे सुकर्मा ब्राह्मण, श्रावण मास में शुक्ल पक्ष के प्रथम रविवार को प्रातः काल उठकर शीतल जल से स्नान करें। नित्य कर्म के बाद पान के पत्ते पर बारह परिधि का मंडल लिखकर उसे लाल रक्तवर्ण चंदन से गोलाकार बनावें। उस मंडल में संज्ञा नाम की स्त्री सहित सूर्य की पूजा करें। घुटनों के बल पृथ्वी पर बैठकर बारह मंडलों पर सूर्य की अलग अलग पूजा करें। लाल चंदन सहित अक्षत व जपा पुष्पों से श्रद्धा भक्ति पूर्वक श्री सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देवें। नारियल की गिरी, खांड, चीनी सहित सूर्य मंत्रों को पढ़कर नैवेद्य अर्पित करें व सूर्य के बारह नामों से स्तुति करके बारह बार नमस्कार और प्रदक्षिणा करें। छह सूत्रों को मिलाकर उनमें छह गांठ लगावें। उस सूत्र को श्री सूर्य नारायण भगवान को भेंट करके अपने गले में बांध लेवें।
बारह फलों का बायना निकालकर किसी योग्य ब्राह्मण को दान में दे देवें। इस व्रत का विधान श्रद्धाहीन होकर नहीं करना चाहिए। पूर्ण विश्वास करके इस व्रत को करने से सूर्य नारायण भगवान उस व्यक्ति की सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं। धनहीन को धन मिले, पुत्रहीन को पुत्र मिले, कोड़ी को निर्मल कंचन जैसी काया मिले, बंदी बंधन से मुक्त हो जावे, रोगी रोग से मुक्त हो जाता है, बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिलता है, अंततः सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। इस प्रकार से संपूर्ण श्रावण मास में प्रत्येक रविवार चार या पांच बार यह व्रत करना चाहिए। व्रत का पूरा फल पाने के लिए इसका उद्यापन जरूर करें। स्त्रियों ने कहा कि हे ब्राह्मण, यह व्रत करने से सभी सिद्धियां सुलभ हो जाती है। उसके बाद ब्राह्मण ने उन स्त्रियों को नमस्कार किया, धन्यवाद दिया और घर आकर पूरे विधि विधान से यह व्रत किया। उसने अपनी दोनों कन्याओं को भी इस व्रत की पूरी विधि बताई। उसने यह व्रत अपनी दोनों लड़कियों से भी करवाया। उस व्रत का वर्णन सुनने, पूजन दर्शन करने से सुकर्मा ब्राह्मण की दोनों कन्याएं रूपवती हो गई। उसी दिन से उनके घर में लक्ष्मी जी का स्थायी वास हो गया, जिससे सुकर्मा ब्राह्मण धन धान्य और सुख संपदा से संपन्न हो गया। एक दिन उनके मकान के सामने से उनके नगर के राजा निकल रहे थे, तो उन्होंने ब्राह्मण की दोनों रूपवती कन्याओं को झरोखे में बैठे हुए देखा। वे दोनों कन्याएं चंद्रमा से भी अधिक सुंदर लग रही थी। राजा ब्राह्मण की दोनों कन्याओं के रूप को देखकर मंत्रमुग्ध हो गया। तब राजा ने ब्राह्मण को बुलाकर दोनों कन्याओं के विवाह का प्रस्ताव रखा। ब्राह्मण ने अपनी दोनों कन्याओं का विवाह राजा के साथ खुशी खुशी कर दिया। वे दोनों कन्याएं भी राजा को पति रूप में पाकर बहुत प्रसन्न हुई और अति प्रसन्नता पूर्वक यह व्रत करके पुत्र पौत्र से संपन्न हुई। भगवान महादेव सनत कुमार से आगे बोले कि हे ब्रह्मपुत्र, जिस व्रत को सुनने मात्र से मनुष्य की सभी इच्छाएं पूर्ण हो जाती है, उस व्रत को श्रद्धा पूर्वक करने के फल का वर्णन तो कहा भी नहीं जा सकता। आइए अब हम रविवार की एक और कथा सुनते हैं।
काशी बनारस नगरी का राजा महिपाल बड़ा ही धार्मिक प्रवृत्ति का दयालु दानी था। उसी नगर में एक सेठ सेठानी रहते थे। उनका नाम धर्मदास व तारामणि था। सेठ का नाम धर्मदास और उसकी पत्नी का नाम तारामणि था। सेठ सेठानी के पुण्य प्रताप की वजह से उनके सात पुत्र थे। सेठ धर्मदास के छह पुत्रों का विवाह हो चुका था, लेकिन सातवां पुत्र जिसका नाम पुरुषोत्तम था वह कुंवारा था। तब एक बार की बात है, उनके नगरी में एक नामी महात्मा जी आए। पूरा नगर उनके दर्शन करने और उनका प्रवचन सुनने के लिए उनकी कुटिया में पहुंचे। तब सेठ सेठानी भी उनके पास गए। जब सभी महात्मा जी के प्रवचन सुनकर चले गए तो सेठ सेठानी महात्मा जी के पास पहुंचे।
सेठ सेठानी ने महात्मा जी के चरण स्पर्श किए। तब सेठानी ने महात्मा जी से कहा कि महात्मा जी, आप मुझे कोई व्रत उपवास बताइए। तब महात्मा जी ने उन्हें रविवार का अलूना व्रत करने की सलाह दी और सूर्य नारायण भगवान की पूजा करने और अर्घ देने की बात कही। महात्मा जी ने सेठानी से कहा कि पुत्री, तुम हर रविवार का अलूना व्रत करो, सूर्य भगवान को अर्घ दो, ब्रह्मचर्य का पालन करो, भजन कीर्तन और पूजा पाठ में अपना समय बिताओ और रोज 108 बार ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करो। उसके बाद सेठ सेठानी महात्मा जी को प्रणाम करके घर आ गए। घर आने के बाद सेठानी ने अपने सभी पुत्रों और छह पुत्र वधुओं को रविवार के अलूने व्रत वाली बात बताई। तब सभी सेठानी के ऊपर हंसने लगे। घर के सभी सदस्यों ने रविवार के सूर्य नारायण भगवान के व्रत का अपमान किया। उस अपमान की वजह से उनके घर में दरिद्रता का वास हो गया। सेठ जी का कारोबार ठप हो गया। घर में अलक्ष्मी का वास हो गया। उन्हें भूखों मरने की नौबत आ गई। तब सेठ जी के सभी पुत्र और छह पुत्र वधुएं दूसरे नगर में जाकर पेट पालने के लिए मजदूरी करने लगे। वे सभी अन्य नगर में जाकर एक सेठ जी के यहाँ नौकरी करने लगे, जबकि सेठ सेठानी घर में ही रहकर अपना जीवन पालने लगे। कुछ महीनों के बाद उनकी नगरी में वही महात्मा जी पुनः प्रवचन देने आए। सेठ सेठानी वापस महात्मा जी के पास गए और अपनी दरिद्रता का कारण पूछने लगे। महात्मा जी बड़े ही पहुँचे हुए त्रिकालदर्शी थे। उन्होंने अपने मनोबल से पता लगा लिया कि इस सेठ सेठानी के परिवार वालों ने रविवार के सूर्य नारायण भगवान के व्रत का अनादर किया, उसी कारण इन्हें दरिद्रता का दुख देखना पड़ रहा है। तब महात्मा जी ने सेठ सेठानी से कहा कि आप लोगों ने रविवार के व्रत की निंदा करी, सूर्य नारायण भगवान का अपमान किया, इसी कारण आपको गरीबी का मुंह देखना पड़ रहा है। यह सुनते ही सेठ सेठानी महात्मा जी के चरणों में गिर पड़े और इसका उपाय पूछने लगे। महात्मा जी को सेठ सेठानी के ऊपर दया आ गई। महात्मा जी ने सेठ सेठानी से कहा कि हे वत्स, इसका तो एक ही उपाय है, आपको रोज सूर्य नारायण भगवान की पूजा करनी होगी, हर रविवार का अलूना व्रत करना होगा और सूर्य नारायण भगवान के नाम का जाप करना होगा, तभी आपकी यह दरिद्रता दूर होगी।
सेठ सेठानी महात्मा जी से रविवार के व्रत और सूर्य नारायण भगवान के पूजन की पूरी विधि जानने के बाद घर आए और घर आकर वे पूरे नियम धर्म से सूर्य नारायण भगवान की पूजा करने लगे। सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देने लगे और हर रविवार का अलूना व्रत करने लगे। इस तरह सात रविवार का व्रत करते ही उनके वापस पहले जैसे ठाट-बाट हो गए। घर में धन धान्य के भंडार भर गए। उधर दूसरी तरफ उनके पुत्र और पुत्र वधुएं बड़ी कठिनाई से अपना जीवन यापन कर रहे थे। एक दिन सेठ का सबसे छोटा बेटा जंगल से लकड़ियां काट करके घर आया तो वह दांतली लाना भूल गया। जब वह घर आया तो आते ही उसने अपनी भाभियों से भोजन मांगा। तब बड़ी भाभी ने अपने देवर से कहा कि देवर जी, लकड़ी काटने की दांतली कहाँ है? लकड़ियां तो दिख रही है लेकिन दांतली कहीं नजर नहीं आ रही। तो पुरुषोत्तम अपनी भाभी से बोला कि भाभी, शायद मैं दांतली जंगल में ही भूल आया हूँ। यह सुनते ही सभी भाभियां देवर के ऊपर क्रोधित होते हुए बोली कि आप अभी वापस जंगल में जाइए और दांतली लेकर के आइए। कल हम लकड़ियां कहाँ से काटेंगे? हमारे पास इतने पैसे भी नहीं कि हम दूसरी दांतली खरीद सकें। अब आप इसी समय वापस जंगल में जाइए और दांतली लेकर के आइए। जब तक आप दांतली लेकर के नहीं आएंगे हम आपको खाने के लिए भोजन भी नहीं देंगे। पुरुषोत्तम उसी समय जंगल में गया। जिस स्थान पर उसने लकड़ियां काटी थी वह उस स्थान पर पहुंचा। तब पुरुषोत्तम ने देखा कि उसकी दांतली के ऊपर एक सर्प लिपटा हुआ था। यह देखकर पुरुषोत्तम डर गया। वह मन ही मन सोचने लगा कि अगर मैं दांतली लेकर घर नहीं जाऊंगा तो भाभियां मुझे भोजन नहीं देगी। यह सोचकर वह वहीं बैठ गया और भगवान की स्तुति करने लगा। इस तरह स्तुति करते हुए पूरी रात्रि बीत गई, सुबह हो गई। तभी सूर्य भगवान के उगने का समय हो गया। जब सूर्य की पहली किरण पुरुषोत्तम के चेहरे पर गिरी तो सूर्य नारायण भगवान पुरुषोत्तम के ऊपर प्रसन्न हो गए। सूर्य भगवान मनुष्य का वेश धारण करके पुरुषोत्तम के पास आए और बोले कि बेटा उठो, मैं तुम्हारी स्तुति से प्रसन्न हुआ। तुम अपनी ये दांतली लो और वापस घर जाओ। पुरुषोत्तम ने देखा तो दांतली सोने की थी। पुरुषोत्तम बोला कि मेरी दांतली तो लोहे की थी, लेकिन यह तो सोने की है। पुरुषोत्तम ने पूछा कि आप कौन हैं? तब सूर्य नारायण भगवान ने पुरुषोत्तम को साक्षात दर्शन देकर कहा कि हे पुत्र, अब तुम वापस अपने घर जाओ, तुम्हारी सारी दरिद्रता दूर हो जाएगी।
ऐसा कहकर सूर्य नारायण भगवान अंतर्ध्यान हो गए। पुरुषोत्तम सोने की दांतली लेकर घर आया और अपने भाइयों और भाभियों को पूरी सच्चाई बताई। उसी समय सभी भाई और भाभियां अपने मालिक से अपना सारा हिसाब किताब करवाकर वापस अपने घर आए। घर आए तो उन्होंने देखा कि उनका घर पहले की जैसे अन्न धन के भंडार से भरा हुआ था। सेठ सेठानी अपने पुत्र और पुत्र वधुओं को देखकर बहुत खुश हुए। उन्होंने अपने पुत्र और पुत्र वधुओं से रविवार के सूर्य नारायण भगवान का उनके द्वारा किए गए अपमान वाली पूरी बात बताई कि तुम लोगों ने सूर्य नारायण भगवान के रविवार के व्रत का अनादर किया, जिस कारण हमें गरीबी का मुंह देखना पड़ा। लेकिन अब हम सूर्य नारायण भगवान की पूजा करते हैं और हर रविवार का अलूना व्रत करते हैं। उसके करने से ही हमारे घर में धन धान्य की वृद्धि हुई है। ऐसा सुनते ही बेटे और बेटे की बहुओं ने सूर्य नारायण भगवान से अपनी गलती की क्षमा मांगी। अब सेठ सेठानी के साथ उनके बेटा बहू भी सूर्य नारायण भगवान की पूजा करने लगे, अर्घ्य देने लगे और हर रविवार का अलूना व्रत करने लगे। कुछ समय में ही वे धनी हो गए। उनकी गिनती अमीर लोगों की श्रेणी में की जाने लगी। उसके बाद सेठ सेठानी ने नगर में सूर्य भगवान का विशाल मंदिर बनवाया। उसमें सूर्य भगवान की विशाल मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा करवाई। जब उस नगर के राजा ने सुना तो उन्होंने अपनी लड़की का विवाह पुरुषोत्तम से करवा दिया और साथ ही उन्हें खूब सारा दान दहेज भी दिया। हे सूर्य नारायण भगवान, जैसे आप सेठ सेठानी और उनके परिवार के ऊपर खुश हुए और जैसे आपने उन्हें रविवार के अलूने व्रत का फल दिया, वैसे हमें भी देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को।
ओम जय शिव ओंकारा, स्वामी हर शिव ओंकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, भोले भोलेनाथ सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम हर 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 महादेव। एकानन चतुरानन पंचानन राजे, शिव पंचानन राजे। हंसासन गरुड़ासन, हंसासन गरुड़ासन, वृषवाहन साजे। ओम हर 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 महादेव। दो भुज चार चतुर्भुज, दश भुज ते सोहे, शिव दस भुज ते सोहे। तीनों रूप निरखता, तीनों रूप निरखता, त्रिभुवन जन मोहे। ओम हर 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 महादेव। अक्षमाला वनमाला मुंडमाला धारी, शिव मुंडमाला धारी। त्रिपुरारी रे मुरारी, त्रिपुरारी मुरारी कर कमलाधारी, ओम हर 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 महादेव। श्वेतांबर पीतांबर बाघांबर अंगे, शिव बाधांबर अंगे। सनकादिक ब्रह्मादिक सनकादिक ब्रह्मादिक भूतादिक संगे, ओम हर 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 महादेव। करके मध्य कमंडल चक्र त्रिशूल धरता, शिव चक्र त्रिशूल धरता। सुख करता दुख हरता, सुख करता दुख हरता, जग पालन करता, ओम हर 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 महादेव। चौसठ योगिनी गावत न्यत करत भेरू, शिव न्यत करत भेरू। बाजत ताल मृदंगा, बाजत ताल मृदंगा, अर बाजत डमरू, ओम हर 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 महादेव। लक्ष्मी वर सावित्री पार्वती संगे, शिव पार्वती संगे। अर्धांगी गायत्री, अर्धांगी गायत्री, सिर सोहे गंगे, ओम हर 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 महादेव। काशी में विश्वनाथ विराजे, नंदो ब्रह्मचारी, शिव नंदो ब्रह्मचारी। नितुट भोग लगाऊं, नितुट दर्शन पाऊं, महिमा अति भारी, ओम हर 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 महादेव। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव जानत अविवेका, शिव जानत अविवेका। प्रणवाक्षर के मध्य, प्रणवाक्षर के मध्य, ये तीनों एका, ओम हर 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 महादेव। त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई जन गावे, शिव जो कोई जन गावे। कहत शिवानंद स्वामी, कहत भोलानंद स्वामी, मन वांछित फल पावे, ओम हर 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 महादेव। ओम जय शिव ओंकारा, स्वामी हर शिव ओंकारा, शिव पार्वती का प्यारा, शिव ओढ़त मृग चाला, शिव बरसत जल धारा, शिव पीवत भंग प्याला, शिव पहनत मुंड माला। भोले भोलेनाथ सदा शिव, काशी विश्वनाथ सदा शिव, पार्वती का प्यारा, ओम हर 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 महादेव। जय हो महादेव पार्वती जी की जय।
इस तरह आज हमने श्रावण मास के महात्म्य का पांचवा अध्याय और 5वे दिन की पुण्य फल देने वाली कहानी सुनी और अंत में देवों के देव महादेव जी की आरती सुनी। आशा करती हूँ आपको यह महात्म्य कथा कहानियाँ जरूर पसंद आएगी और आपको इन कथा कहानियों को सुनने का पूर्ण फल भी प्राप्त होगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।